दोस्तों क्या हो अगर आपको एक एंसा रिमोर्ट मिल जाए जो कि आपके electronic devices के साथ साथ किसी इंसान को भी control कर सकता हो कुछ ऐसा ही होगा आज की इस कहानी में जब Michael नाम के एक आदमी को ऐसा ही एक रिमोर्ट मिल जाता है और इसके बाद वो इस रिमोर्ट से अपनी जिन्दगी में क्या क्या बदलाब कर देता है जानने के लिए बने रही है इस वीडियो के end तक ये कहानी शुरू होती है और हमें Michael नाम के एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका एक काफी छोटा और सुखी परिवार है इस फैमिली में उसकी बाइफ का नाम डोरा होता है और साथ ही उसके दो बच्चे जिनका नाम सेमेंथा और केविन होता है वो यहाँ पर अपने बच्चों के लिए ट्री हाउस बना रहा होता है अब क्योंकि माइकल एक बहुती बड़ी कंपनी में एक काफी कामियाव आर्किटेक्ट होता है वो काफी बिजी रहता था और इसलिए वो अपने बच्चे के स्वीमिंग कॉम्प्टीशन में भी नहीं पहुँच पाता यहाँ वो तब आता है जब कॉम्प्टीशन खत्म हो चुका होता है और कॉम्प्टीशन खत्म होने के बाद भी वो यहाँ पर अपने बोस से ही बात करता रहता है अब माइकल का बोस उसे एक बहुती बड़े प्रोजेक्ट का ओफर देता है और अब इसलिए Michael भी उस project के लिए हाँ कर देता है अब इसके बाद Michael अपने घर होता है और वो इस project के लिए अपने घर पर कुछ documentary देख रहा होता है वो यहाँ पर अपनी बाइफ से भी बात करता है वो उससे कहता है कि शायद मुझे इस project के चलते हमारी trip कैंसिल करनी पर सकती है ये वाद सुनकर उसकी बाइफ दोरा को काफी बुरा लगता है क्योंकि पिछले एक साल से ये सभी लोग इस trip के planning कर रहे थे खैर अब इसके बाद Michael अपने काम में लग जाता है वो यहाँ पर उस documentary film को start करने के लिए एक remote उठाता है लेकिन बहाँ पर पहले से ही बहुत सारी remote रखे थे और वो यहाँ पर गलती से एक helicopter का remote उठा लेता है वो helicopter सीधा आकर उसके सर पर लगता है और अब इस सबसे परिशान होकर Michael बाहर एक universal remote लेने के लिए चला जाता है अब universal remote वो चीज़ होती है जिससे की घर की सभी electronic चीज़ों को control किया जा सकता था Michael इस टोर पर पहुँचता है यहाँ पर वो shop keeper से universal remote मांगता है लेकिन वो shop की पर Michael से दोस्ती करना चाहता था लेकिन Michael को इसमें कोई भी दिर्चेस भी नहीं थी और इसलिए वो आगे बढ़ जाता है Michael अपने सामने एक बैट को देखता है इसलिए वो उस पर आराम करने के लिए लेट जाता है और थोड़े समय के बाद वो दूसी तरफ देखता है तो उसे एक और shop दिखाई देती है वो shop के अंदर जाता है और यहाँ पर इससे Morty नाम का एक आदमी मिलता है यहाँ पर Michael उससे universal remote मांगता है और Morty उससे एक बहुती बड़ी जगा पर ले जाता है यहाँ पर बहुत सारा सामान रखा हुआ था अब यहाँ पर Morty एक खास जगा से universal remote को उतार कर Michael को देता है यहाँ पर Morty Michael को बताता है कि यह remote सब कुछ कंट्रोल कर सकता है साथ ही वो यहाँ पर Michael से कहता है कि मैं तुम इस remote को दे रहा हूँ लेकिन मैं यह remote तुम से बापस नहीं लूँगा अब Michael को उसकी बात काफी अजीब लगती है वो सोचने लगता है कि यह बस एक remote ही तो है और वैसे भी मैंसे बापस करने क्यों आउँगा खैर अब इसके बाद Michael वो remote लेकर अपने घर आ जाता है और वो documentary film में स्टार्ट करता है अब इसी बीच यहाँ पर उसकी बाइफ दोरा पहुँच जाती है और वो किसी बात की चलते है उससे जगड़ा करने लगती है और यहाँ पर Michael से गलती से remote का पाउस बेटन दब जाता है और तभी यहाँ पर Michael notice करता है कि दोरा सच में रुख चुकी है अब वो जैसे ही बटन को दोरा प्रेस करता है दोरा फिर से नोर्मल हो जाती है इसके बाद Michael अपने घर के basement में जाकर काम करने लगता है यहाँ पर Michael का कुता वो ज्यादा भूख रहा होता है और इसलिए Michael मजाक में वो remote उठा कर उसका volume कम कर देता है और इससे कुत्ते की आवाज सच में कम हो जाती है अब यहाँ पर Michael silent बटन दवाता है तो उसका कुत्ता silent हो जाता है अब यह सब देखकर Michael एक दम से हैरान रह जाता है इसके बाद वो अपने कुत्ते को जरूरी काम कराने के लिए उसे garden में ले जाता है वो यहाँ पर fast forward का बटन दवा देता है और इससे उसका कुत्ता सभी काम जल्दी जल्दी कर लेता है अब इसके एकले दिन हमें Dora की friend Annie को दिखाये जाता है वो Dora के पास आई थी और यहाँ पर Michael उस remote का use करते हुए उसे mute कर देता है अब इसके बाद Michael फिर से मोटी से मिलने के लिए जाता है यहाँ पर Michael उससे कहता है कि मैं उस दिन तुमारी बार ठीक से समझ नहीं पाया था तुमने तो यार सच में मुझे एक जादोई remote दे दिया है मोटी यहाँ पर Michael से कहता है कि यह जो तुमारे हाथ में remote है यह सच में एक universal remote है इससे तुम सब कुछ control कर सकते हो यहाँ तक कि तुम इससे अपनी life को भी control कर सकते हो वो यहाँ पर Michael से menu button दवाने के लिए कहता है जैसे कि Michael menu button दवाता है तो उसकी जिन्दगी की सारी यादें उसके सामने आ जाती है Michael यहाँ पर देखता है कि उसका जन्द कैंसे हुआ वो यहाँ पर अपने बच्वन को देखता है जिसमें वो बच्चों के साथ baseball खेल रहा होता है और उसके ममी पापा भी उसके साथ काफी खुश थे यहाँ पर उसके पापा उसे एक coin की trick दिखा रहे होते हैं जिसमें वो एक सिक्वे को अपने मुमे डाल कर उसे गायब कर लेते हैं अब यह trick देखकर मोटी भी काफी हरान रहे जाता है वो माईकल से पूछता है कि यह उन्हों न कैसे किया यहाँ पर माईकल से बताता है कि यह खास तरह का coin होता है जो कि सिर्फ खाने के लिए ही बना होता है यहाँ पर माइकल उस ये भी बताता है कि मैं हमेशा अपने पापा के सामने अंजान बनने का नाटक करता था लेकिन मुझे इस बारे में पता था बाद में मोर्टी प्ले का बटन दवाने के लिए कहता है और इसके बाद ये प्रिजेंट टाइम में आ जाते हैं इसके बाद मोर्टी अपना कार्ड माइकल को देता है जिससे कि अगर माइकल को कुछ भी पूछना हो तो वो उस helped कर सके अगले सीन में हमें दिखाये जाता है कि माइकल अपने बोस से मिलने के लिए एक होटेल में जाता है वहाँ पर उसका बोस उससा कहता है कि अगर तुमने अपना प्रोजेक्ट पूरा कर लिया है तो तुम्हारा प्रमोशन एकदम पक्का है और अगर तुम ऐसा नहीं कर पाए होगे तो अपने लिए नहीं नोकरी ढूंड लो अब इसके बाद माइकल अपने घर आ जाता है दूसरी तरफ घर पर हमें डोरा को दिखाया जाता है जो कि माइकल के मौम और डेट को डिनर पर इन्वाइट करना चाहती है लेकिन माइकल इसके लिए मना कर देता है क्योंकि अब उससे बहुत सारा काम था लेकिन मना करने के बाद भी डोरा डिनर का प्लैन बना लेती है अब क्योंकि माइकल के पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था और इसलिए वो अपने पैरेंट्स के यहाँ पर आने उनके खाना खाने यहाँ पर बाते करने यह सारे पल वो अपने रिमोट से स्किप कर देता है इसके बाद वो अपने काम करनी की जगा पर आ जाता है इसके बाद यहाँ पर डोरा भी पहुँच जाती है वो यहाँ पर माइकल से कहती है कि तुम ने अपने पैरेंट्स से वादा किया था कि तुम अपने बर्थडे वाले दिन अपने पिता को लंच पर इंवाइट करोगे और उन्हें सर्प्राइज भी दोगे लेकिन माइकल को यहाँ पर याद नहीं आ रहा था कि आखिर उसना ऐसा कप कहा और इसलिए वो मोटी को कोल करता है और जैसे ही वो से कोल करता है तो मोटी उसके घर के दर्वाजे पर ही खड़ा होता है ये दोनों सड़क पर आ जाते हैं और यहाँ पर बाते करने लगते हैं मोडी यहाँ पर उसे समझाता है कि जब भी तुम फास्फोरवड का बटन दवाते हो तुमारी लाइफ भी ओटो पाइलेट के जैसे खुद से ही चलने लगती है इससे तुम अपना काम तो जल्दी कर लेते हो लेकिन तुम इस बीच उन से बाते भी करते होगे और इसलिए तुमने अपने पैरेंट से ऐसा कह दिया होगा इसके बाद मोडी वहाँ से चला जाता है खैरव अगली सुबाब उठता है और अपने ओफिस के लिए निकल जाता है लेकिन वो हर रोज की तरह ट्रैफिक में फंच जाता है और अब इसलिए वो fast forward button का use करके जल्दी से अपनी company में पहुँच जाता है है रव शाम को Japanese clients के साथ माइकल और उसकी boss की meeting होती है लेकिन meeting से पहले वो Japanese side में जाकर बात कर रहे होते हैं और यहाँ पर माइकल remote से volume high कर गए और language को set कर गए उनकी बाते सुन लेता है और जैसे ही लोग चा रहे होते हैं उनके project में बदलाप कर गए deal fix कर देता है अब इस पर माइकल का boss काफी खुश हो जाता है कि आखरी ये माइकल ने किया कैंसे अब माइकल भी काफी खुश होता है क्योंकि उसे Japanese project मिल चुका है अब इसलिए वो घर आता है और अपने बच्चों के लिए साइकल्स और डोरा के लिए एक महंगा पर्स खरीद कर लाया होता है और साथ ही वो यहाँ पर डोरा को एक खुश खबरी देता है डोरा फिर से वो गाना सुनकर काफी खुश हो जाती है खैर अब अगले दिन माइकल जब अपने बोस से जाकर मिलता है तब उसका बोस उसे यहाँ पर कहता है कि तुम्हें और भी project करने होंगे उसके बाद ही तुम्हारा promotion होगा लेकिन उन project को पूरा करने में तुम्हें तीन से चार महीने लग जाएंगे यहाँ पर माइकल कहता है कि यह क्या बगबास है मैंने अपने promotion की खुशी में काफी सारी shopping कर लिए और अपने काफी सारे पैसे बरबाद कर दिये हैं उसका बोस कहता है कि मुझे इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता इससे माइकल को काफी गुसाता है और वो time को रोक कर अपने बोस को 3-4 लाफ ही जड़ देता है और बाद में अपने बोस को normal करके वहाँ से चला जाता है इसके बाद माइकल मोर्टी के पास जाता है वो उससे कहता है कि मैं 3 महीने के लिए अपनी लाइफ को fast forward करना चाहता हूँ लेकिन यहाँ पर मोर्टी उसे ऐसा करने से मना करता है क्योंकि अगर वो ऐसा करता है कि मैं 3 महीने आगे जाओंगा इसमें मेरा क्या भी कर जाएगा और इसलिए वो time को fast forward कर देता है अब वो सीधा अपने आपको ओफिस की party में पाता है जहाँ पर सभी लोग उसे बधाईयां दे रहे होते हैं उसका बोस उसे पिरमोशन के लिए बधाई देता है और यहाँ पर अपनी गल्फेंड जेनी से भी उसे मिलवाता है और यहाँ पर माइकल को रेलाइज होता है कि उसे अपने पिरमोशन में 2 साल लग गए है और उसने अपनी जिंदगी के 2 साल खो दिये हैं यह सब जानने के पास माइकल अपनी फैमिली के पास बापस पहुचता है और वो काफी खुश होता है अब यहाँ पर उसकी बच्चे 2 साल बड़े हो चुके थे और यहाँ पर उसे यह भी पता चलता है कि उसका कुट्ता मर चुका है और यह सुनकर उसे काफी दुख होता है यहाँ पर वो अपनी वाइफ को गले लगाता है और इसी के साथ बुरी मोट टाइम को फास फोवट कर देता है अब यह देखकर माइकल काफी परिशान हो जाता है कि आखिर यह हुआ कैंसे और इसलिए वो फिर से मोटी को कॉल करता है लेकिन अचानक से मोटी वहाँ पर पहुँच जाता है जिससे माइकल डर जाता है यहाँ पर माइकल उसे अपनी परिशानी के बारे में बताता है मोटी उससे कहता है कि तुमने अपनी लाइफ के दो साल fast forward कर दिये हैं तो उस दोरां तुमने जितने भी पल fast forward किये होंगे तो ये सारे पल auto fast forward mode में चले गए होंगे और ये जो भी हो रहा है ये भी इसी mode का एक feature है अब Michael उस remote को खुछ से दूर करने के लिए उसे फैंकता है Michael उसे तोड़ने की भी कोशिश करता है लेकिन वो remote तूटता ही नहीं और Michael समझ जाता है कि ये remote उससे अब दूर नहीं होगा अब अगली स्वज़ जब Michael सुबह उठता है तो वो नहाने और अपना नाश्टा करने का सीन fast forward होने के डर से बिना नहाई ही अपने office चला जाता है यहाँ पर उसका बोस उससे ऐसा करने की वजह पूचता है तो यहाँ पर Michael उसे एक अजीब सी वजह बता देता है यह बात उसके बोस के भी समझ आ जाती है और वो भी अपने कपड़े उतार देता है यहाँ पर Michael का बोस उसे बताता है कि मैं और जेनी अपनी कहीं और जिन्दगी बिताने के बारे में सोच रहे हैं और इसलिए मैं अपनी जगा Eric Lemon को बिठाना चाता हूँ और उसकी जगा मैं तुमें बिठाना चाता हूँ और साथ ही उसका बोस उसे ये भी कहता है कि अगर तुमने अपना काम अच्छे से किया तो तुम जल्दी इस कंपनी के CEO बन जाओगे यह वास सुनकर Michael काफी खुश होता है लेकिन तब ही उसके रिमोट में Fast Forward बटन ओन हो जाता है और फिर से उसकी लाइफ आगे बढ़ जाती है यहाँ पर Michael अपने रूम में सोया हुआ था और यहाँ पर उसे उसके बोस का वीडियो को लाता है यहाँ पर उससे पता चलता है कि Eric Lemon में खुद खुशी कर लिये और अब उसकी कंपनी का CEO Michael ही है और अब यह सब उने में 10 साल बीच चुके थे वो यहाँ पर अपने आपको देखता है वो काफी मोटा हो चुका था वो घर जाता है तो पाता है कि उसका बेटा Kevin भी उसी की तरह मोटा हो चुका है Kevin अपनी इस हालत के लिए Michael को ही जिम्मेदार ठहराता है क्योंकि Michael ने बचपन से उसकी परबरिश ठीक से नहीं की इसके बाद Michael सेमेंथा से मिलता है वो अब काफी बड़ी हो चुकी थी और काफी सुन्दर हुई इसके बाद Michael दोरा से मिलने के लिए अपने गार्डन में जाता है वो यहाँ पर आकर देखता है कि डोरा ने अपने बच्चों के ठीक भविशे के लिए दूसरे आदमी से शादी कर ली थी यह देखकर वो रिमोट को पाउस कर देता है Michael को काफी गुस्ता आ रहा होता है वो इस सब कर जिम्मेदार मोर्टी को ठहरा रहा होता है और यहाँ पर तुरंट मोर्टी पहुँच भी जाता है वो Michael से कहता है कि देखो यह जिन्द की तुमने खुझ चुनी है क्योंकि तुमने अपने काम और परिवार के बीच हमेशा अपने काम को ही चुना और इसी बज़ा से तुमारी यह हालत हो चुकी है अब यहाँ पर Michael जैसे ही प्ले का बिटन दवाता है तो डोरा का कुत्ता उस पर हमला कर देता है और इससे उसके सर पर शोट लग जाती है जब उसे होश आता है तो वो पाता है कि उसके शरीर की सभी चरवी गाया हो चुकी है वो एकदम ठीक हो चुका है और उसकी एकस बाइफ उसके पास होती है डोरा हो से बताती है कि तुम्हें कैंसर था इसलिए तुम्हारा बज़न तेजी से बढ़ रहा था इसी बीच तुम्हें काफ़ी टाइम लग गया और आज 6 साल के बाद तुम ठीक होए हो यहाँ पर माइकल और दुखी हो जाता है कि उसने अपने जिन्दगी के 6 साल और खो दिये बाद में माइकल अपनी कमपनी में जाता है तो वो पाता है कि उसकी बीडियो एक बड़ी सी स्क्रीन पर चल रही थी जिसके उपर आर्किटेक्ट ओफ दा येर लिखा हुआ था माइकल के सभी सबने तो पूरे हो चुके थे लेकिन अब वो इस सबसे खुश नहीं था क्योंकि माइकल ने अपनी जिन्दगी के काफी साल हो दिये थे यहाँ पर उसका बेटा केबिन उसकी बिजनिस में हेल्प करता है वो अपने बेटे के ओफिस में जाता है और उससे बात करता है यहाँ पर बातों के दोरान माइकल कहता है कि मुझे अपने डैट से मिलना है लेकिन यहाँ पर उसका बेटा केविन उससे बताता है कि ग्रेंट पा को गुजरे हुए काफी साल हो चुके हैं यह वाद सुनने के बाद माइकल बहुत ज्यादा रोता है इसके बाद वो अपने डैट से मिलें के लिए उनकी कबर पर जाता है वो यहाँ पर अपने फादर को बहुत मिस करता है और काफी रो रहा था वो यहाँ पर रिमोट को फास फोवर्ट करके उस समय में जाने ही कोशिश करता है जब उसके फादर की डैथ हुई थी लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता तब ही वहाँ पर मोटी आ जाता है वो से कहता है कि तुम उस समय में नहीं जा सकते जिस समय में तुम थे ही नहीं क्योंकि तुम अपने फादर की मौत की समय वहाँ पर नहीं थे कहता है अब Michael के डैडaide उसके अलवईदा कहते है और यहाँ से चले जाते हैं और जो अप्के समय में Michael था उनने देखकर गुड़बाइ कहता है अब माइखल अपने रीयाब टाइम में आ जाता है काफी कही होता है यहाँ पर मोटी कहता है कंजे भी उन्हें हैं यहाँ यहाँ अपने बेटे की शादी में स्पीच भी देता है और अपनी एक्स वाइफ डोरा के साथ डांस भी करता है इसी बीच उसे यहाँ पर हार्ट अटेक आ जाता है और वो नीचे गर जाता है इसके बाद जब माइकल को होश आता है तो वो होश्पिटल के बैट पर होता है जो कि service support की वज़ा से जी रहा था और तभी यहांपर केविन और सेमेंथा पहुंचते है Мाईकल केविन से कहता है कि तुम हनीमून पर क्यों नहीं गए वो कहता है कि एक urgent meeting थी इसलिए मैंने honeymoon को cancel कर दिया यहाँ पर Michael उससे समझाता है कि तुम अपने परिवार को time दो लेकिन उसा फिर से एक urgent meeting होती है इसलिए उसे यहाँ से जाना पड़ता है अब Michael उससे समझाने के लिए उसके पीछे पीछे जाने लगता है लेकिन तभी मोटी भी यहाँ पर पहुँच जाता है वो उसे बैट पर बापस लेटने के लिए कहता है लेकिन Michael उसकी बात नहीं मानता वो बाहर Kevin के पीछे भागने लगता है बाहर काफी तेज बरसात हो रही होती है लेकिन फिर भी वो भागता रहता है और वो भागता भागता नीचे गिड़ जाता है अब यहाँपर केविन और आसपास के बहुत सारे लोग भी आ जाते हैं यहाँपर माइकल केविन को समझता है कि हमेशा अपने परिवार को समय दो क्योंकि केविन भी माइकल की तरह ही गलती कर रहा था इसके बाद वो डोरा से बात करता है वो से कहता है कि मैं हमेशा तुम्हें प्यार करता रहूंगा इसके बाद मोटी भी यहाँ पर पहुंच जाता है वो से कहता है कि चलने का समय हो गया है और वो उसकी सोल को लेकर यहाँ से चला जाता है अब Michael मर चुका था और यहाँ पर सभी लोग रोने लगते हैं और तभी यहाँ पर हम एक सफ़ेध फ्लेश को देखते हैं Michael यहाँ पर तेजी से गवड़ा कर उड़ता है वो बाहर आता है और अपनी पुरानी गाड़ी को देखकर काफी खुश होता है अब माईकल को परिवार का मतलब समझ आ गया था वो सबसे पहले जाकर अपने मॉम और डेट से मिलता है और उन्हें अपने गर डिनर पर इंद्वाइट करता है बाद में अपने घर पहुचता है और जोर जोर से बरतन बजाता है जिससे कि सभी फैमली मेंबर्स जाग जाते है यहाँ पर वो अपनी बाइफ डोरा से कहता है कि चलो जल्दी करो हमें अपने ट्रीप की तैयारी करनी है और यहाँ पर वो अपने बच्चों से ही वादा करता है कि अगले हफते अब मिलकर वो ट्री हाउस बनाएंगे बात में वो अपने रूम में जाता है और अपने मॉम डेट को फोन करने लगता है लेकिन तभी वो एकदम से घवरा जाता है क्योंकि उसके सामने वही रिमोट रखा था और साथ में मॉटी का एक नोट भी होता है उसमें दिखा होता है कि एक अच्छे इंसान को एक ब्रेक की जरूरत भी होती है इसके बाद मॉटी समझ जाता है कि वो कोई सपना नहीं था वो सब कुछ रियल था बाद में माईकल सही फैसला लेता है और वो इस रिमोट को डस्ट बिंड में डाल देता है और अब अच्छे से अपनी फैमली के साथ मिलकर रहने लगता है और अब इसी के साथ ही मूवी भी यहाँ पर रेंड हो जाती है दोस्तो वीडियो के ऐसे लगी कोमेंट करके जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं हमारी नेक्ट वीडियो में